हलो वर थॉमेज़ जब से मैं इन दोनों टैंक को सेट अप किया मैने इस वीडिएो में सिर्फ बेटा दाएंग के बारे में था बात करी थी इस टैंक के बारे में मैंने specific जादा कूछ बात नहीं करी है तो इस वीडिएो मैं हम देखिएंगे कि लाइटिंग के चेंज के वज़े से इस टैंक में क्या सब चेंज आए हैं लेकिन जो लोग अप्टुडेट नहीं इस टैंक के बारे में इसके डामेटर्स कुछ ऐसे हैं यह एक प्लांटिट कमिनरी टैंग है जिसमें लाइटिंग के साथ कार्पेट भी कर सकता हूं प्लांट्स जैसे मॉन्टी कार्लो हो गया या फिर हैर ग्रास अब इसको मैं ऐसे नोटिस करा 9 वार्ड के लाइट पे ग्रो कराता हूं लो लाइटिंग बे तो प्लांट्स नैरो और लंबे-लंबे ग्रो होते हैं इस जैसे और जैसे मैंने अप्ग्रेड करा 9-15 पे तो प्लांट्स के लीप ब्रॉडर और बुशियर टाइप के आ रहे हैं मैं तब सारा खे इसके उपर मत जाना लाइटिंग में वरना काफी जादा यल्गी ब्लूम देखने को मिलेगी अब लाइटिंग एस अ मेन केरेक्टर प्ले करता है लेकिन साइड केरेक्टर भी इंपॉर्टेंट है तो मैं आप कर रहा हूं फर्टिलाइजर की मैं प्रसनली लिक्विड फर प्रवाइड करेंगे लेकिन इन सब को यूज करने से पहले मैं सजेस्ट करूंगा इन्हें एक तब या फिर कंटेनर में डालके पानी भरके ऑल्मोस्ट एक हफ़ते के लिए फोड़ दो उसके बाद ऐसा सबस्टेट यूज करना इसे होगा क्या जो भी एक्सेसिव को कम करने में काफी जादा हेलफुल है जितना जादा प्लांट्स उतना हेल्दी टैंक इसलिए मैंने इस टैंक में भर-बर के प्लांट्स रखे हैं बिकॉस इसमें कोई फिल्टरेशन नहीं है और स्टॉकिंग काफी जादा हाई है तो मेरे को वाटर चिंज भी तीन दिन पर करने पड़ते हैं 30% 20% और भी प्लांटे टैंक रिलेटेड इन्फरमेशन के लिए यह वाली वीडियो जाके देखो